JK news today में आप सभी का स्वागत है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है और ये फैसला Jammu के कोट भलवाल जेल को लेकर है। Jammu के कोट भलवाल जेल में अब CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल Security फोर्स को डिप्लॉय किया जाएगा और ये फैसला इसीलिए लिया गया क्योंकि कुछ Security कंसर्न्स देखे गए जब वहाँ पर कोट भलवाल की जेल में कुछ रेड्स हुई। उस रेड्स के दौरान वहाँ पर कुछ फेक सिम कार्ड्स देखे गए और कम्युनिकेशन के लिए कुछ मोबाइल फ़ोन्स देखे गए और छोटे-छोटे शॉप वेपन्स जो हैं वो भी बरामद हुए इस रेड में। तो इसी कंसर्न को लेकर अब CISF को वहाँ पर डिप्लॉय किया जा रहा है और CRPF को वहाँ से निकालकर उनको एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ पे फोकस करने के लिए कहा गया है। मैं आपको बता दूं कि जो कोट भलवाल जेल है ये Jammu Kashmir के लिए या अगर कहें तो भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जेल है, क्योंकि इसी जेल में कम से कम 900 से ज़्यादा जो टेररिस्ट हैं वो यहाँ पर एज ए प्रिजनर हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो 900 टेररिस्ट हैं इसमें हिंदुस्तानी टेररिस्ट भी हैं और कुछ फॉरेन नेशनल के टेररिस्ट भी हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो तादाद है वो है पाकिस्तानी टेररिस्ट की। और ये कोट भलवाल जेल वही जेल है जहां पर मोहम्मद मकसूद अजहर, आपको याद होगा IC 814 1999 में जब हाईजैक हुआ था, जो तब वहाँ पर उन्होंने जो हाईजैकर्स थे उन्होंने डिमांड की थी कि मोहम्मद अजहर असद को वहाँ से रिहाई मिली जाए। तो मैं आपको बता दूं IC 814 जब 99 में हाईजैक हुआ था तो वो काठमांडू से दिल्ली आ रहा था, पर उसको कांधार में ही रोक दिया गया था और वहीं से ये की सारी की सारी नेगोशिएशंस हुई थी और जो मोहम्मद असद अजहर है वो वहीं से रिहा हुआ था कोट भलवाल जेल से ही। तो कोट भलवाल जेल जो है कहीं ना कहीं भारत के लिए और Jammu Kashmir के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही खतरनाक और बड़े-बड़े मुजरिम हैं जो वहाँ पे रखे जाए हैं, रखे गए हैं और आगे भी रखते जाएंगे। तो बहुत बड़े-बड़े मिलिटेंट्स इस जेल में हैं और इसी Security कंसर्न्स को देखते हुए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अब CISF को वहाँ पे डिप्लॉय करने का फैसला किया है। इसी तरह की और भी खबरें हम आपको देते रहेंगे। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए JK News Today.